नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel. जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि आजकल शिक्षक भर्तियों को लेकर बहुत ज़्यादा मौके नहीं हैं। बीएड, बीटीसी या फिर टीईटी पास करने के बाद में आपको बहुत कम शिक्षक भर्तियां देखने के लिए मिलती हैं। अगर शिक्षक भर्ती आती भी है तो 2000, 3000, 4000, जैसे कि केवीएस की, एनवीएस की, राज्यों के अंदर शिक्षक भर्ती इतनी आनी नहीं है। अगर इतने ऐसे समय के अंदर इतनी कम वैकेंसियां निकाली जा रही हैं और आपके पास अगर कोई भी शिक्षक भर्ती को लेकर मौका मिलता है तो आपको उसमें कोशिश अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि ये समय बहुत ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा है शिक्षक भर्तियों को लेकर। जब तक आपके पास आपकी कोई ड्रीम जॉब नहीं है तो आप लोग इन शिक्षक भर्तियों में आवेदन करके अपने लिए नौकरी ले सकते हैं। ये VACANCY इकतीस हज़ार नौ सौ सत्तावन पदों पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती है। ये एक आप सभी के लिए रिमाइंडर है। रिमाइंडर क्यों है? क्योंकि हो सकता है कि आपने इस VACANCY के लिए पहले से आवेदन कर दिया हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि आपने अभी तक आवेदन ही ना किया हो, क्योंकि बहुत सारे छात्र कोई कन्फ्यूजन को लेकर बैठे होंगे तो कोई किसी चीज़ को लेकर। तो मैं आपको बता दूं कि बिहार के माध्यम से एक लाख सत्तर हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती निकाली गई है। वो एक लाख सत्तर हज़ार पद आपके लिए नहीं है, ठीक है। एक लाख सत्तर हज़ार नहीं है तो कितने हैं? तो नब्बे हज़ार पद तो आप जानते हैं TGT PGT के हैं, जिसमें कोई आवेदन नहीं कर सकता बाहरी राज्य का अभ्यर्थी, ठीक है। बचे कितने? अस्सी हज़ार पद। अब वो अस्सी हज़ार पद भी आपके लिए नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अस्सी हज़ार में से पचास परसेंट तो रिजर्वेशन हो जाता है। अब जब पचास परसेंट रिजर्वेशन हो जाएगा, बचे कितने? चालीस हज़ार पद। लेकिन उन्होंने चालीस हज़ार पदों में से भी दस परसेंट पद और निकल जाते हैं ईडब्ल्यूएस वाले अभ्यर्थियों के लिए। अब कितने परसेंट पद बचते हैं? चालीस परसेंट, है ना। मतलब यहाँ पे पचास थे और यहाँ पे दस परसेंट और जोड़ दिए तो साठ हो गए, और यहाँ पे चालीस परसेंट। आपको सिर्फ पद मिलते हैं चालीस परसेंट। चालीस परसेंट कितना होता है? लगभग बत्तीस हज़ार। अब ये जो इकतीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस पद है ना, बस यही अदर स्टेट के अभ्यर्थियों के लिए हैं, जिन पे वो आवेदन करके अपने लिए नौकरी ले सकते हैं। अगर आपने अभी तक बिहार शिक्षक भर्ती में प्राइमरी टीचर VACANCY के लिए आवेदन नहीं किया है तो आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आपके लिए लगभग बत्तीस हज़ार पदों पर VACANCY है, जो कि एक बड़ी VACANCY है। कंपटीशन भी बड़ा होगा, क्योंकि साढ़े पाँच छः लाख के समथिंग आवेदन अभी तक हो चुके हैं। लेकिन याद रहे कि आज ही आपको आवेदन करना होगा, क्योंकि आज से इसके आवेदन समाप्त हो रहे हैं। आज अंतिम तारीख है। अगर आपने आवेदन कर दिया तो अच्छी बात, नहीं किया तो आज ही आप सभी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब जल्दी से बात कर लेते हैं योग्यता को लेकर। बीएड, बीटीसी वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप अपीयरिंग में हैं तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। टेट सीटेट वाले अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं। अगर उनके पास सीटेट नहीं है तब भी आवेदन कर सकते हैं। कैसे? सीटेट 2023 में उनमें उन्होंने आवेदन किया हो और उनका रिजल्ट तो पहले आ ही जाएगा, बस उन्होंने आवेदन किया हो इतना ही काफ़ी है। यानी कि बत्तीस हज़ार पदों पर निकाली गई शिक्षक भर्ती में अगर आपके पास बीएड बीटीसी अपीयरिंग का है, सीटेट में आवेदन कर दिया है, तो आप बिहार शिक्षक भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। तो इस वीडियो को और भी छात्रों तक शेयर कर दें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो इससे संबंधित मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, जाकर चेक कर सकते हैं। आज लास्ट डेट है। Thank you for watching this video.